नमस्कार दोस्तों, चैनल पे आपका स्वागत है। इस वीडियो में Jitendra Sir बताने वाले हैं डीएलएड के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को, लेकिन Jitendra Sir ने इसी चैनल पे history के बहुत सारे क्वेश्चन पढ़ाए हैं, जो कि एक जीएस फाउंडेशन की सीरीज चल रही है, जहाँ पे history, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स की क्लासेस जो कि हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होती है, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश की क्लास भी इस चैनल पे अपलोड की जा रही है। आप उसे जाकर देखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
जय हिंद। Sant Kabir Vidyapeeth महाविद्यालय मगहर के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम प्रीवियस ईयर में जो बीटीसी प्रथम सेमेस्टर का सामाजिक अध्ययन का पेपर हुआ है सन 2023 में, उसी पेपर को हम लोग डिस्कस करेंगे। जैसा कि हमने पहले ही बताया था, जब हमने बीटीसी प्रथम सेमेस्टर का सिलेबस डिस्कस किया था, तभी हम लोगों तभी हम आप लोगों से कहे थे कि एक एक करके सारे टॉपिक को पढ़ाएंगे। कोशिश करेंगे कि आपके पेपर से पहले ही सारे टॉपिक को पढ़ा करके ख़त्म कर दें। और हमने ये भी कहा था कि प्रीवियस ईयर के प्रैक्टिस सेट को हम लोग देखेंगे, जल्द ही आपको क्लास मिलेगी। तो दोस्तों, आ गए हैं हम प्रीवियस ईयर के पेपर को लेकर के। तो आइए हम लोग एक एक करके देखते हैं कि किस प्रकार का प्रश्न पूछा गया है। दोस्तों, ये जो आपका बीटीसी प्रथम सेमेस्टर का जो फिफ्थ पेपर होता है सामाजिक अध्ययन का, उसमें दोस्तों हर प्रश्न के सामने उसका कितने अंक का है वो नंबर लिखा रहता है। टोटल कुल 50 नंबर का होता है, दो घंटे का पेपर होता है दोस्तों। तो आइए एक एक करके हम लोग देखते हैं। देखिए, इसमें जो पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न है सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो दोस्तों, वेदों की कुल संख्या चार है। जो सबसे पहले लिखा गया उसका नाम है ऋग्वेद। जो सबसे पहले लिखा गया है दोस्तों उसका नाम है ऋग्वेद। और दूसरा जो है उसका नाम है सामवेद। और तीसरा जो है उसका नाम है यजुर्वेद। और चौथा जो है उसका नाम है अथर्ववेद।
चौथा जो वेद है दोस्तों उसका नाम है अथर्ववेद। तो सबसे प्राचीन जो वेद है उसका नाम है ऋग्वेद, जो पहले लिखा गया है, और सबसे बाद का जो वेद है उसका नाम है अथर्ववेद। दोस्तों अथर्ववेद को जादू टोना का भी वेद कहा जाता है, याद रखिएगा, कभी भी पेपर में पूछा जा सकता है। ये कॉम्पिटेटिव पेपर के लिए, कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा प्रश्न है, देखिए बहुत अच्छा प्रश्न है, शक संवत किसने चलाया था? तो दोस्तों मौर्योत्तर काल में कुल चार विदेशी आक्रमण हुए, चार वंश का, जिसमें से पहले जो विदेशी आक्रमणकारी है उनका नाम है हिंद यवन, जिसको इंडो ग्रीक, इंडो यूनानी कहते हैं। उसके बाद दूसरा आक्रमण हुआ शकों का, तीसरा आक्रमण हुआ पहलव का, और चौथा आक्रमण हुआ कुषाणों का। तो दोस्तों कुषाण वंश का जो सबसे प्रतापी शासक था उसका नाम था कनिष्क। कनिष्क ने अठहत्तर ईस्वी में अपने राज्यारोहण के समय एक संवत जारी किया था जिसका नाम है शक संवत। तो शक संवत की शुरुआत किया था कुषाण वंश का, शक संवत की शुरुआत किया था कुषाण वंश का। कुषाण वंश का जो सबसे प्रतापी राजा है जिसका नाम है कनिष्क। कुषाण वंश का जो सबसे प्रतापी राजा है उसका नाम है कनिष्क। तो इसका आंसर जो है सी सही हो जाएगा, तीसरे नंबर का इसका आंसर सही हो जाएगा। दोस्तों कुषाण वंश का जो सबसे प्रतापी राजा उसका नाम क्या है? कनिष्क। कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ रहा है जिसकी वजह से डिस्प्ले इधर उधर हो रहा है। उसके बाद देखिए दोस्तों तीसरा प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। प्रश्न है पूरा पाषाण काल में मनुष्य का व्यवसाय क्या था? दोस्तों पूरा पाषाण काल मानव जीवन का प्रारंभिक काल था। तो प्रारंभिक काल में मानव का जो मुख्य व्यवसाय था वो शिकार था। मानव भोजन के तलाश में रहता था और शिकार किया करता था, क्योंकि आवश्यकता भी उनको ज्यादा नहीं थी और संसाधन भी उनके पास सीमित था। तो उस समय का मानव आखेटक था, शिकारी था, शिकार किया करता था। तो इसका आंसर हो जाएगा इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अखेटक बोलते हैं, अखेटक का मतलब शिकारी होता है। तो तीसरे प्रश्न का ए ऑप्शन सही हो जाएगा दोस्तों। पूरा पाषाण काल मानव जीवन का प्रारंभिक काल है। मानव जीवन की शुरुआत अफ्रीका महाद्वीप से मानी जाती है दोस्तों। प्रागैतिहासिक काल में जो सबसे पहला काल आता है उसका नाम है पूरा पाषाण काल। पूरा पाषाण काल के बाद फिर आता है मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल के बाद फिर दोस्तों नौ पाषाण काल और नौ नौ पाषाण काल के बाद फिर आता है ताम्र पाषाण युग। अगला देखते हैं हम लोग। देखिए दोस्तों चौथा जो प्रश्न है बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों। चौथे प्रश्न में कहा गया है कि मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत थी। पहली बात तो है कि दोस्तों मोहनजोदड़ो सिंधु घाटी सभ्यता का खोजा गया एक शहर है। वर्तमान में मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में पड़ता है दोस्तों, और ये मोहनजोदड़ो रावी नदी के तट पर है, लरकाना जिले में। इसकी खोज दोस्तों राखल दास बनर्जी के द्वारा किया गया था 1922 ईस्वी में। तो मोहनजोदड़ो में बहुत सारे, मोहनजोदड़ो से बहुत सारी वस्तुएं मिली हैं, जिसमें से एक अन्नागार मिला है दोस्तों। संभवतः उस समय के लोग इसमें अन्न को स्टोर करके रखते रहे होंगे। वही मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत है और यह इमारत संभवतः सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत थी। तो दोस्तों इसका आंसर जो होगा वो हो जाएगा अन्नागार। सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी जो इमारत थी दोस्तों वो मोहनजोदड़ो की जो सबसे बड़ी इमारत थी, ये संभवतः पूरे सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत थी। तो आंसर हो जाएगा अन्नागार। सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले खगोलीय पिंड को क्या कहते हैं? दोस्तों जो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं उनको हम दोस्तों ग्रह बोलते हैं। और सूर्य का परिक्रमा आठ ग्रह करते हैं। सबसे सूर्य के सबसे नजदीक का जो ग्रह है उसका नाम है बुध, उसके बाद शुक्र, उसके बाद पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। दोस्तों ये अकॉर्डिंग टू डिस्टेंस ग्रहों का क्रम है, जबकि आकार के अनुसार ग्रहों का क्रम है। सबसे पहला बृहस्पति, फिर शनि, अरुण, फिर वरुण, उसके बाद दोस्तों आकार के अनुसार पांचवा सबसे बड़ा जो ग्रह है वो पृथ्वी है, उसके बाद शुक्र है, उसके बाद मंगल है दोस्तों, उसके बाद बुध। आकार के अनुसार सबसे छोटा जो ग्रह है वो बुध है और आकार के अनुसार दोस्तों जो सबसे बड़ा ग्रह है वह बृहस्पति है। इसको याद रखिएगा। तो दोस्तों जो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले खगोलीय पिंड होते हैं उन्हें हम लोग क्या कहते हैं? ग्रह कहते हैं। इसका सी ऑप्शन सही है। आगे हम लोग देखते हैं दोस्तों, इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है? तो इंडिका पुस्तक का जो लेखक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, इंडिका पुस्तक का जो लेखक है उसका नाम है मेगस्थनीज, उसका नाम है मेगस्थनीज। मेगस्थनीज सेलूकस निकेटर का राजदूत था जो 304 ईस्वी में चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था और यहाँ पर दोस्तों पांच वर्षों तक रहा और उसके द्वारा लिखी गई पुस्तक का नाम इंडिका है। और इंडिका नामक पुस्तक से चंद्रगुप्त मौर्य के प्रशासन की जानकारी मिलती है, चंद्रगुप्त मौर्य के इतिहास की जानकारी मिलती है। तो इसका जो है तीसरा ऑप्शन सही है, सी ऑप्शन सही है। दोस्तों मेगस्थनीज को भारतीय इतिहास का पिता भी कहा जाता है, भारतीय इतिहास का का पिता, भारतीय इतिहास का पिता कहा जाता है दोस्तों मेगस्थनीज को, इसको याद रखिएगा। आगे हम लोग देखते हैं, देखिए अगला जो प्रश्न है सातवें नंबर का, पहिए का आविष्कार हुआ। तो दोस्तों पहिए का आविष्कार हुआ था, पहिए का आविष्कार हुआ था दोस्तों, पहिए का आविष्कार हुआ था नौ पाषाण काल में। सबसे पहला जो काल है वो पूरा पाषाण काल है, उसके बाद मध्य पाषाण काल है, उसके बाद दोस्तों नौ पाषाण काल है। तो पहिए का आविष्कार मानव ने नौ पाषाण काल में किया था। नौ पाषाण काल में पहिए का आविष्कार हुआ था दोस्तों। और आग का आविष्कार, आग का आविष्कार दोस्तों पूरा पाषाण काल में हुआ था। आग का आविष्कार दोस्तों, आग का आविष्कार पूरा पाषाण काल में हुआ था। जबकि दोस्तों आग का विधिवत प्रयोग मानव ने दोस्तों नौ पाषाण काल में किया था। आग का मानव ने विधिवत प्रयोग नौ पाषाण काल में किया था। तो पहिए का आविष्कार दोस्तों कब हुआ था? नौ पाषाण काल में हुआ था। इसका जो है तीसरा ऑप्शन सही है। यहाँ पे देखिए दोस्तों अगला जो प्रश्न है, अगला जो प्रश्न है दोस्तों यहाँ पे आठवां प्रश्न, आठवां जो प्रश्न है।
आठवां प्रश्न है, कुतुबनुमा का आविष्कार किस देश में हुआ था? तो दोस्तों ये जो कुतुबनुमा है, कुतुबनुमा एक दिशा का पता लगाने का यंत्र है। इसका आविष्कार दोस्तों चीन में हुआ था, चीन में हुआ था 1200 ईस्वी में, 1200 ईस्वी में हुआ था। दोस्तों दिशा का पता लगाने वाला ये यंत्र है, दिशा सूचक यंत्र, जिसका आविष्कार कहाँ पे हुआ था? चीन में हुआ था। ए ऑप्शन इसका सही है। आगे हम लोग देखते हैं दोस्तों, नौवां प्रश्न, भारतीय मानक समय रेखा गुजरती है। तो दोस्तों जो भारतीय मानक समय रेखा है, पहली बात तो यह है कि भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरती है और साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर से होकर गुजरती है। दोस्तों कई बार यह प्रश्न पेपर में पूछा जा चुका है। तो मानक, मानक समय रेखा साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर से होकर गुजरता है और भारत के पांच राज्यों से होकर गुजरता है। उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। दोस्तों भारत का मानक समय रेखा इन पांच राज्यों से होकर गुजरता है और इलाहाबाद के पास नैनी से होकर गुजरता है। दोस्तों इसको याद रखिएगा। और इसको याद करने का तरीका है, तीन में प्रदेश है और 36 बार उड़ाया, तो तीन प्रदेश को 36 बार उड़ाया, इस तरह से आप याद कर सकते हैं। दोस्तों भारत का जो मानक समय रेखा है वो ग्रीनविच टाइम से साढ़े पांच घंटा आगे है। ग्रीनविच टाइम जो है, जो जीरो डिग्री देशांतर रेखा है, जहां से दुनिया का समय तय किया जाता है, वहां से हमेशा भारत का समय साढ़े पांच घंटा आगे रहता है, क्योंकि भारत का मानक समय रेखा ग्रीनविच टाइम से साढ़े पांच घंटा आगे है। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश के ए उत्तर प्रदेश के दोस्तों।
इलाहाबाद प्रयाग से होकर के गुजरता है दोस्तों। कई बार ऑप्शन में नैनी देता है, कई बार नैनी देता है दोस्तों, और कई बार तो दोस्तों मिर्जापुर दे करके पूछ लेता है। इसको भी याद रखिएगा, या तो नैनी मिल जाएगा या तो मिर्जापुर मिलेगा ऑप्शन में। कई बार इस तरह के प्रश्न पूछे गए हैं। आगे हम लोग देखते हैं अगला जो प्रश्न है, नासा का मुख्यालय स्थित है। तो दोस्तों नासा का जो मुख्यालय है वो अमेरिका में है। अमेरिका का एक शहर है जिसका नाम है वाशिंगटन, वाशिंगटन डीसी। दोस्तों वाशिंगटन डीसी अमेरिका का जो शहर है वहीं पर अमेरिका का जो है नासा का मुख्यालय है। इसका जो है बी ऑप्शन सही है। आगे हम लोग देखते हैं अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर का। देखिए पूर्वी घाटी तथा पश्चिमी घाटी किस स्थान पर मिलते हैं? तो दोस्तों पूर्वी घाटी और पश्चिमी घाटी दोनों मिलते हैं तमिलनाडु में, दोनों मिलते हैं तमिलनाडु में, तमिलनाडु में मिलते हैं। और तमिलनाडु में एक पहाड़ी है जिसका नाम है नीलगिरी की पहाड़ी। तमिलनाडु में एक पहाड़ी है जिसका नाम है नीलगिरी की पहाड़ी। और नीलगिरी की पहाड़ी के पूर्वी तट पर, नीलगिरी के पहाड़ी के पूरब में पूर्वी तट है, नीलगिरी की पहाड़ी के पश्चिम में पश्चिमी तट है। तो दोस्तों पूर्वी तट और पश्चिमी तट नीलगिरी के पहाड़ी पर मिलते हैं और नीलगिरी की पहाड़ी तमिलनाडु में है। नीलगिरी की पहाड़ी पर टोडा जनजाति निवास करती है और ये टोडा जनजाति गाय भैंस पाल करके अपना जीवन यापन करती है दोस्तों। और टोडा जनजाति जो नीलगिरी की पहाड़ी पे है उसका मुख्य व्यवसाय ही है गाय और भैंस का पालन करना। बहुत बड़ी संख्या में गाय भैंस का पालन करते हैं। वो कभी अपने पशुओं को बांधते नहीं है दोस्तों, इकट्ठा कर देते हैं। तो इसको याद रखिएगा, टोडा जनजाति भी पेपर में पूछा जा चुका है। आगे हम लोग देखते हैं कि इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, इसका सही हो जाएगा, बी आंसर इसका सही है। आगे हम लोग देखते हैं ग्रेट रिफ्ट घाटी किस महाद्वीप में स्थित है? तो दोस्तों ग्रेट रिफ्ट घाटी जो है, जिसको महान महान रिफ्ट घाटी कहते हैं, महान रिफ्ट घाटी कहते हैं दोस्तों, ग्रेट रिफ्ट घाटी ये है आपका अफ्रीका महाद्वीप में, अफ्रीका महाद्वीप में है दोस्तों, इसको याद रखिएगा। मोजाम्बिक, मोजाम्बिक देश के पास में महान रिफ्ट घाटी या ग्रेट रिफ्ट घाटी स्थित है। तो इसका ऑप्शन जो है एक सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रश्न है, यहाँ से बार-बार प्रश्न पूछे जाते हैं 16 महाजनपद से। तो ये जो प्रश्न है 16 महाजनपदों का है। तो देखिए यहाँ पे पूछा गया है कौशल महाजनपद की राजधानी थी। तो दोस्तों छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में पूरे उत्तर भारत को 16 महाजनपदों में बांट दिया गया था। ऐसी जानकारी बौद्ध धर्म की पुस्तक अंगुत्तर निकाय से मिलती है और जैन धर्म की पुस्तक भगवती सूत्र से मिलती है दोस्तों। तो हर महाजनपद की कोई न कोई राजधानी थी। तो दोस्तों कौशल की राजधानी श्रावस्ती हुआ करती थी दोस्तों, अंग की राजधानी चंपा हुआ करती थी, मगध की राजधानी राजगृह या गिरिब्रज, अवंती की राजधानी उज्जैन, कुरुक्षेत्र की राजधानी इंद्रप्रस्थ, सूरसेन की राजधानी दोस्तों मथुरा, मत्स्य की राजधानी विराटनगर, गंधार की राजधानी तक्षशिला, वज्जी की राजधानी वैशाली, वत्स की राजधानी दोस्तों कौशाम्बी, काशी की राजधानी वाराणसी, अश्मक की राजधानी पोटली, कंबोज की राजधानी हाटक। इस तरह से दोस्तों कुल 16 महाजनपद थे, हर महाजनपद की अलग-अलग राजधानी थी। तो उसी तरह से देखिए यहाँ पे कौशल महाजनपद की राजधानी जो थी उसका नाम है श्रावस्ती। आगे देखते हैं हम लोग अगला जो प्रश्न है बहुत ही शानदार प्रश्न है दोस्तों, कई बार ये कॉम्पिटेटिव पेपर में भी पूछा जा चुका है। भारत का सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ से दो टाइप के प्रश्न बनते हैं। पहला तो या तो दे देता है पूर्वी तट पे सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है, या तो दे देता है कि पश्चिमी तट पर सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है, या तो दोनों में से मिला करके दे देता है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे भारत का सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य पूछा हुआ है। तो दोस्तों अगर पश्चिमी तट पे पूछता है तो उसका आंसर गुजरात होता है, और अगर पूर्वी तट पर पूछता है तो उसका आंसर होता है आंध्र प्रदेश। लेकिन अगर सिर्फ ऐसे ही साधारण प्रश्न पूछा हुआ है तो उसका आंसर आन उसका आंसर गुजरात होगा, क्योंकि गुजरात इतना लंबा कोई समुद्र से सीमा साझा नहीं करता है कोई भी राज्य। तो इसीलिए इसका जो है दूसरा ऑप्शन सही है, दूसरा बी नंबर का आंसर सही है। ग्लोब प्रतिरूप होता है दोस्तों, तो ग्लोब किसका प्रतिरूप होता है दोस्तों? तो पृथ्वी का होता है। किसका प्रतिरूप होता है? पृथ्वी का होता है। इसको याद रखिएगा, इसका तीसरा ऑप्शन सही है। आगे हम लोग देखते हैं।
देखिए अति लघु उत्तरीय प्रश्न। दोस्तों अति लघु उत्तरीय प्रश्न जो होते हैं वो भी एक नंबर का होता है एक प्रश्न। तो देखिए पहला जो प्रश्न है, महाभारत के लेखक कौन थे? तो दोस्तों महाभारत के जो लेखक हैं उनका नाम है वेद व्यास। महाभारत के जो लेखक हैं उनका नाम क्या है? वेद व्यास। दूसरा प्रश्न है, बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों बौद्ध धर्म के जो संस्थापक हैं उनका नाम है गौतम बुद्ध। उनका नाम है गौतम बुद्ध। दोस्तों जिसे लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है, एशिया का ज्योतिपुंज कहा जाता है। इनका जन्म पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में दोस्तों कपिलवस्तु लुम्बिनी नेपाल के तराई क्षेत्र में हुआ था और इनका मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनगर देवरिया उत्तर प्रदेश में हुआ था। दोस्तों गौतम बुद्ध के पिताजी का नाम था शुद्धोधन और गौतम बुद्ध के माता का नाम था महामाया देवी। इसको याद रखिएगा। तो बौद्ध धर्म के जो संस्थापक हैं उनका नाम है गौतम बुद्ध। दोस्तों सत्रह नंबर प्रश्न का आंसर होगा गौतम बुद्ध। परिभ्रमण किसे कहा जाता है दोस्तों? दोस्तों जब कोई खगोलीय पिंड स्वयं को स्थिर रखकर और या ये कह सकते हैं कि फिक्स एक्सिस पर रोटेट करती है तो उसको हम लोग दोस्तों परिभ्रमण कहते हैं। और जब कोई खगोलीय पिंड किसी को केंद्र मानकर उसके परितः चारों तरफ घूमती है तो उसको हम लोग परिक्रमण करते हैं, कहते हैं। जैसे दोस्तों हम लोग मंदिर पे जाते हैं तो मंदिर के चारों तरफ परिक्रमा करते हैं तो वो हमारा परिक्रमण कहलाएगा। लेकिन जब हम अपने फिक्स एक्सिस पर ही घूमते हैं चारों तरफ, जैसे देखिए मार्कर जो आपका है पेन, इस देखिए चारों तरफ अपने फिक्स एक्सिस पर मूव कर रहा है तो ये परिभ्रमण कहलाएगा। तो जब कोई वस्तु स्थिर होकर के अपने अक्ष पर चारों तरफ घूमता है तो उसको हम लोग परिभ्रमण कहते हैं दोस्तों। और जितने भी खगोलीय पिंड हैं सब ये परिक्रमण और परिभ्रमण दोनों करते हैं, तो इसको याद रखिएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा कोई भी खगोलीय, कोई भी खगोलीय पिंड जब स्थिर अपने अक्ष पर, अपने अक्ष पर चारों तरफ घूमती है तो उसे तो उसे परिभ्रमण कहते हैं, तो उसे परिभ्रमण कहते हैं, उसे परिभ्रमण कहते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप आंसर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आंसर बिल्कुल सही होगा। उसके बाद दोस्तों भारत के दो पड़ोसी देशों के नाम लिखिए। तो दोस्तों भारत के दो पड़ोसी देश जो हैं, वैसे हम बहुत सारे पड़ोसी भारत के पड़ोसी देश हैं, किसी का भी हम नाम लिख सकते हैं। जैसे आप पाकिस्तान अफगानिस्तान लिख सकते हैं, आप अफगानिस्तान चीन लिख सकते हैं दोस्तों, नेपाल और भूटान लिख सकते हैं, म्यांमार और बांग्लादेश लिख सकते हैं दोस्तों। यहाँ तक कि दोस्तों आप थाईलैंड और इंडोनेशिया को भी लिख सकते हैं, क्योंकि समुद्री सीमा साझा करते हैं थाईलैंड और इंडोनेशिया। तो इस तरह से कुछ भी आप आंसर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि उसमें ये नहीं पूछा है कि जो है स्थल सीमा से साझा करने वाले देशों का नाम लिखिए या जलीय सीमा से साझा करने वाले देशों का नाम लिखिए, ऐसा कुछ भी नहीं पूछा हुआ है। तो इसमें आप कोई भी दो नाम लिख सकते हैं। नंबर एक हो जाएगा आपका बांग्लादेश, बांग्लादेश हो जाएगा, और दूसरे पे आप लिख सकते हैं म्यांमार, दूसरे पे आप म्यांमार लिख सकते हैं। आंसर सही है, पड़ोसी देश दोनों हैं। सबसे छोटा महाद्वीप का नाम लिखिए। दोस्तों कुल महाद्वीपों की संख्या सात है। एशिया महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, यूरोप महाद्वीप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अंटार्कटिका और ऑस्ट्रेलिया। तो सबसे छोटा जो महाद्वीप है वो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप प्रशांत महासागर और हिंद महासागर के बीच में है, याद रखिएगा। तो इसके लिए हम लोग लिख सकते हैं दोस्तों ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप लिख सकते हैं आंसर, कोई दिक्कत नहीं है, वही आंसर होगा। अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों अर्थशास्त्र के जनक जो जनक हैं उन्हें दोस्तों विष्णुगुप्त कहा जाता है, विशाल गुप्त कहा जाता है। दोस्तों कई पेपर में तो अजय और अमर नाम लेकर के भी दोस्तों ऑप्शन बना करके पूछा हुआ है। इन्हीं को चाणक्य के नाम से जाना जाता है। तो अर्थशास्त्र के जो लेखक हैं उनका नाम है चाणक्य नाम है, कौटिल्य नाम है, कौटिल्य नाम है दोस्तों। उनको विष्णुगुप्त, विष्णुगुप्त, विशाल गुप्त, इन सब नामों से जाना जाता है। देखिए जो 22 नंबर का प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है, जिले के मुख्य अधिकारी कौन-कौन होते हैं? तो दोस्तों जो जिले का सबसे बड़ा अधिकारी होता है उसका नाम होता है डीएम, जिसको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कहा जाता है, हिंदी में उसको कहते हैं जिला दंड अधिकारी। तो सबसे पहला हो जाएगा जिला दंड अधिकारी, जिला दंड अधिकारी हो जाएगा। दूसरा दोस्तों वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक, वरिष्ठ पुलिस वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों तीसरा भी लिख सकते हैं, वैसे दो आप लिखेंगे आपका आंसर पर्याप्त है। तीसरा आप लिख सकते हैं जिला न्यायाधीश, इस तरह से आप लिख सकते हैं दोस्तों। इसका आंसर 22 नंबर का हो जाएगा, जिला दंड अधिकारी जिसको डीएम कहते हैं, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक जिसको एसपी कहते हैं। कृषि का आरंभ किस काल में होता है दोस्तों? तो दोस्तों कृषि करना मानव ने नौ पाषाण काल में शुरू किया था, नौ पाषाण काल में करना शुरू किया था दोस्तों, क्योंकि नौ पाषाण काल में मानव द्वारा जो कृषि किया गया उसका साक्ष्य पाकिस्तान में पाकिस्तान में बलूचिस्तान के मेहरगढ़ पश्चिमी बलूचिस्तान से मिलता है दोस्तों कृषि का साक्ष्य। तो नौ पाषाण काल में मानव के द्वारा कृषि किया गया था। नगर निगम की आय का स्रोत क्या है दोस्तों? नगर निगम में जो आय का स्रोत होता है वो जैसे पानी हो गया, पानी पे जो कर लगा लगता है, उसके बाद बाजार पर जो कर लगता है, उसके बाद दोस्तों जो घरों से घरों पर जो कर लिया जाता है, जो शहर में रहते हैं उनसे, तो ये सब नगर निगम का आय का प्रमुख स्रोत है। तो नगर निगम के लिए हो जाएगा पानी पर कर, घरों पर कर, उसके बाद दोस्तों बाजारों पर कर, ये सब जो है नगर निगम के प्रमुख आय के स्रोत हैं। हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख देवी देवता के नाम लिखिए। हड़प्पा सभ्यता में दोस्तों एक तो मातृ देवी है और एक पशुपतिनाथ। तो मातृ देवी और पशुपतिनाथ, मातृ देवी और पशुपतिनाथ एक हो जाएगा मातृ देवी मातृदेवी और दूसरा हो जाएगा पशुपतिनाथ। उसके बाद दोस्तों अगला जो प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक सभ्यता का कोई एक अंतर लिखिए। तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक सभ्यता में सबसे प्रमुख अंतर तो ये है कि सिंधु घाटी सभ्यता में सिंधु घाटी सभ्यता में मातृसत्तात्मक था, सिंधु घाटी सभ्यता मातृसत्तात्मक थी और वैदिक सभ्यता वैदिक सभ्यता पितृसत्तात्मक, वैदिक सभ्यता दोस्तों पितृसत्तात्मक था। और एक अंतर और लिख सकते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता शहरी सभ्यता थी, वैदिक सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी। तो दोनों में से कोई एक आंसर लिख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों 27 नंबर का प्रश्न है, पृथ्वी के किस भाग में सूर्य ताप अधिकतम प्राप्त होता है? तो दोस्तों पृथ्वी को कई भागों में बांटा गया है, जैसे ए आपका है पृथ्वी, पृथ्वी का ये हो जाएगा आपका नॉर्थ पोल और ये हो जाएगा दोस्तों साउथ पोल, और ये है जीरो डिग्री अक्षांश रेखा। लिखेंगे नहीं दोस्तों, जगह यहाँ पे कम है। जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, जीरो डिग्री से साढ़े तेईस डिग्री ऊपर जाएंगे तो ए वाला जो बेल्ट है, इस बेल्ट को हम लोग बोलते हैं दोस्तों उष्ण कटिबंध, इसको हम लोग बोलते हैं उष्ण कटिबंध। और साढ़े तेईस डिग्री नीचे का जो बेल्ट है इसको भी हम लोग बोलते हैं दोस्तों, साढ़े तेईस डिग्री जो नीचे उसको भी हम लोग बोलते हैं उष्ण कटिबंध। उसके बाद दोस्तों साढ़े छाछठ डिग्री नीचे और साढ़े छाछठ डिग्री ऊपर, इसको हम लोग बोलते हैं ऊपर वाले को उत्तरी शीतोष्ण कटिबंध, इसको हम लोग बोलते हैं उत्तरी शीतोष्ण कटिबंध। और इसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों नीचे वाले को दक्षिणी शीतोष्ण कटिबंध, इसको बोलते हैं दोस्तों हम लोग दक्षिणी शीतोष्ण कटिबंध। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे 90 डिग्री ऊपर भी 90 डिग्री इस वाले बेल्ट को हम लोग बोलते हैं दक्षिणी शीत कटिबंध।
और इसको भी हम लोग बोलते हैं दोस्तों नीचे वाले को दक्षिणी शीत कटिबंध, इसको हम लोग बोलते हैं दक्षिणी शीत कटिबंध। तो दोस्तों ये जो आपका साढ़े तेईस डिग्री नीचे है दक्षिण में, इसको हम लोग बोलते हैं मकर रेखा, मकर रेखा बोलते हैं। और दोस्तों यहाँ पे साढ़े तेईस डिग्री जो ऊपर है इसको हम लोग बोलते हैं कर्क रेखा। तो कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में सूर्य हमेशा रहता है और इसके बीच में जो जीरो डिग्री अक्षांश रेखा है उस पर सूर्य लंबवत हर साल एक वर्ष में दो बार लंबवत चमकता है, जिसके वजह से यहाँ का तापमान अधिक होता है और इसीलिए इसको बोला जाता है उष्ण कटिबंध। तो इसका आंसर जो हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा पृथ्वी के किस भाग में सूर्य ताप अधिकतम प्राप्त होता है, तो आंसर हो जाएगा इसका उष्ण उष्ण कटिबंध कटिबंध आंसर हो जाएगा उष्ण कटिबंध। विषुवत रेखा को कौन सी नदी दो बार काटती है? तो दोस्तों विषुवत रेखा को कांगो या जायरे नदी, उसको कांगे भी बोलते हैं और जायरे नदी भी बोलते हैं। तो कांगो या जायरे नदी, कांगो या जायरे नदी दोस्तों विषुवत रेखा को दो बार काटती है। सिकंदर के आक्रमण के दो राजनीतिक प्रभाव को लिखिए। तो दोस्तों सिकंदर के आक्रमण से भारत में जो दो राजनीतिक प्रभाव हुए वो एक इस प्रकार है, सैन्य सैन्य कुशलता का ज्ञान, सैन्य कुशलता का ज्ञान हुआ सिकंदर के आक्रमण से, और दूसरा केंद्रीय शक्ति के महत्व का विकास, केंद्रीय शक्ति के महत्व का विकास, केंद्रीय शक्ति के महत्व का विकास हुआ। तो दोस्तों इसका आंसर उनतीस नंबर प्रश्न का आंसर यही है, ठीक है। उसके बाद प्राचीन काल के दो महाकाव्यों का नाम लिखिए। तो दोस्तों प्राचीन काल के दो महाकाव्यों का नाम लिखिए, तो एक हो जाएगा आपका रामायण और एक हो जाएगा दूसरा दोस्तों।
महाभारत। रामायण और महाभारत दो इसका जो आंसर होगा प्राचीन काल के दोस्तों दो महाकाव्यों का नाम इस प्रकार है। तो दोस्तों अति लघुत्तरी प्रश्न हो गया। अब दस लघुत्तरी प्रश्न है, एक प्रश्न के दो नंबर मिलते हैं दोस्तों, तो उसको भी हम लोग देखेंगे। देखिए लघुत्तरी प्रश्न 31 से लेकर के 40 तक दिया गया है। इसमें दोस्तों जो 31 नंबर का प्रश्न है, पृथ्वी को हरित ग्रह ग्रीन प्लेनेट क्यों कहते हैं? तो दोस्तों सबका आंसर एक एक करके हम लोग लगभग डेढ़ सौ से दो सौ वर्डों में देंगे, क्योंकि दो नंबर का एक प्रश्न होता है। तो इसी प्रकार देखिए बत्तीस नंबर का प्रश्न है, मौर्य साम्राज्य के पतन का कारण स्पष्ट करें। तैंतीस नंबर का प्रश्न है, व्यक्तिगत आय किसे कहते हैं। चौंतीस नंबर का प्रश्न है, जिला अधिकारी के कर्तव्यों का वर्णन कीजिए। पैंतीस नंबर का प्रश्न है, बौद्ध धर्म के प्रमुख सिद्धांत बताइए। छत्तीस नंबर का जो प्रश्न है, अक्षांश और देशांतर रेखाओं में अंतर स्पष्ट करें। सैंतीस नंबर का जो प्रश्न है वो है जैव मंडल को समझाइए। और अड़तीस नंबर का जो प्रश्न है, भारत की प्राकृतिक वनस्पतियों का वर्णन कीजिए। उनतालीस नंबर का जो प्रश्न है दोस्तों वो है नगर निगम की संरचना एवं कार्यों का वर्णन कीजिए। और चालीस नंबर का जो लास्ट प्रश्न है वो हिमालय को कितने श्रेणियों में बांटा गया है, इन श्रेणियों का नाम लिखते हुए हिमालय से होने वाले लाभ बताइए। तो टोटल दस लघुत्तरी प्रश्न है, एक एक करके हम लोग देखते हैं। पृथ्वी को हरित ग्रह ग्रीन प्लेनेट क्यों कहते हैं? देखिए यहाँ पे आंसर लिखा हुआ है, हमारी पृथ्वी को कई कारणों से हरित ग्रह माना जाता है, वनस्पति उनमें से एक है। यदि आप इंटरनेट पर या अपनी पाठ्य पुस्तक में पृथ्वी की छवि पर बहुत दूर से पृथ्वी को देखेंगे तो आप नीले रंग के अलावा एक और प्रमुख रंग को आसानी से देख सकते हैं, वह है हरा। हरा पृथ्वी को नीला ग्रह भी कहा जाता है और हरा ग्रह भी कहा जाता है पृथ्वी को। वैसे तो पृथ्वी को जो है नीला ग्रह ज्यादातर कहा जाता है और अरुण ग्रह को हरा ग्रह के नाम से जाना जाता है, क्योंकि वहां पे अन्य ऐसी गैसें पाई जाती हैं उसके वायुमंडल में जिसके कारण से वो हरा दिखाई देता है। लेकिन पृथ्वी भी हमारी जो है नीला के साथ साथ में हरा दिखाई देती है। पृथ्वी हमारा जो है नीला क्यों दिखाई देता है? क्योंकि हमारे पृथ्वी पर इकहत्तर परसेंट इकहत्तर परसेंट जल है और उनतीस परसेंट स्थल है, इसीलिए नीला दिखाई देता है। लेकिन दोस्तों हमारी पृथ्वी जो है हरा भी दिखाई देता है अगर हम दूर से देखते हैं तो। इसका यही आंसर होगा। इतने छोटे से आंसर को आप लिख सकते हैं। अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न है मौर्य साम्राज्य के पतन का कारण स्पष्ट करें। तो दोस्तों मौर्य साम्राज्य मगध पर शासन करने वाला सबसे शक्तिशाली साम्राज्य था और मौर्य साम्राज्य की शुरुआत जो किया उसका नाम था चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य 322 ईसा पूर्व में मगध पर जो लंबे समय से जिस वंश का शासन चल रहा था उसका जो अंतिम शासक था घनानंद, घनानंद की हत्या करके एक नया राजवंश स्थापित किया। चंद्रगुप्त मौर्य लगभग 24 वर्षों तक शासन किया। दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में कर्नाटक के श्रवणबेलगोला में संलेखना या संथारा विधि से अपने प्राण को त्याग दिया। उसके बाद बिंदुसार आया, बिंदुसार के बाद अशोक। तो दोस्तों अशोक के बाद उसके जितने उत्तराधिकारी हुए हैं सब दुर्बल थे, अयोग्य थे और धीरे-धीरे मौर्य वंश का पतन हो गया। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है आंसर, मौर्य साम्राज्य केंद्रीकृत प्रशासन पर टिका था जिसका सबसे मजबूत आधार था सुयोग्य एवं दूरदर्शी सम्राट। जब तक योग्य और दूरदर्शी सम्राट थे तब तक मौर्य वंश का विस्तार होता रहा। उसके बाद धीरे-धीरे मौर्य साम्राज्य का पतन होना प्रारंभ हो गया जब दुर्बल और अयोग्य शासक आए। 332 ईसा पूर्व में अशोक की मृत्यु हुई, जो मौर्य वंश का तीसरा शासक है। मौर्य साम्राज्य कमजोर होने लगा और अंततः लगभग एक सौ पचासी ईसा पूर्व में अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ की हत्या हो गई। दोस्तों मौर्य वंश का अंतिम जो शासक शासक था जिसका नाम था बृहद्रथ, उसकी जब हत्या हो जाती है तो मौर्य साम्राज्य का पतन हो जाता है। उसके बाद आर्थिक संकटग्रस्त व्यवस्था का होना भी पतन के कारणों में महत्वपूर्ण माना जाता है। और भी पतन के क्या कारण है उसको हम लोग देखते हैं।
पतन के अन्य कुछ कारण हैं, जैसे एक तो हमने बताया अयोग्य, दुर्बल तथा दूरदर्शी उत्तराधिकारी का न होना, प्रशासन का अत्यधिक केंद्रीकरण, राष्ट्रीय चेतना का अभाव, आर्थिक एवं सांस्कृतिक असामान्यताएं, प्रांतीय शासकों के अत्याचार और करों की अधिकता। कर जो आगे चल करके दुर्बल और अयोग्य शासक हुए उनके द्वारा कर भी बहुत ज्यादा लगा दिया गया था, जिसकी वजह से जनता टैक्स को पे ही नहीं कर पा रही थी। तो यह भी एक कारण है, इसका आंसर यही हो जाएगा। आगे हम लोग देखते हैं अगला जो प्रश्न है, व्यक्तिगत आय किसे कहते हैं? बहुत अच्छा प्रश्न है। आंसर देखिए उसका हो जाएगा, व्यक्तिगत आय से तात्पर्य किसी दिए गए वर्ष में एक परिवार द्वारा की गई सभी कमाई से है। एक परिवार द्वारा जो एक वर्ष की कमाई होती है वही व्यक्तिगत आय होता है। और आय के स्रोत क्या-क्या हो सकते हैं, जैसे वेतन, जैसे हम लोगों को वेतन मिलता है तो हम लोगों का भी वेतन क्या है, एक प्रकार का व्यक्तिगत आय है। ऐसे पूरे परिवार का वेतन मिला करके पूरे वर्ष का क्या होता है, व्यक्तिगत आय होता है। तो वेतन हम लोगों को तो वेतन ही मिलता है। उसके बाद मजदूरी, जो लोग मजदूरी करते हैं उनको पैसा मिलता है, उनका वो व्यक्तिगत आय होता है। निवेश, कहीं पे निवेश किए हैं उसके बाद रिटर्न जब मिलता है वो व्यक्तिगत आय हो जाएगा। लाभांश, जो लाभ मिलता है। उसके बाद किराया, अगर आप किराए पे कोई चीज दिए हुए हैं तो उसके बदले में जो पैसा मिलता है वो आपका व्यक्तिगत आय हो जाएगा। किसी पेंशन योजना के लिए नियोक्ता द्वारा किया जा रहा योगदान आदि। जैसे कोई व्यक्ति है गवर्नमेंट जॉब में है तो उसकी कुछ पैसा जो है, कुछ सैलरी जो है कटती रहती है, और जब रिटायरमेंट हो जाता है तो उसके साथ में, रिटायरमेंट के साथ में वो पैसा रिटर्न मिलता है, तो वो भी एक प्रकार का क्या होता है, व्यक्तिगत आय होता है। उस टाइम वो पैसा कट जाता है, बाद में फिर रिटायरमेंट के समय मिल जाता है, तो उसको भी व्यक्तिगत आय में ही काउंट किया जाता है। तो इसका आंसर सबसे सटीक कम शब्दों में यही होगा। ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं। देखिए यहाँ पे आय को दिखाया गया है, पैसे को दिखाया गया है। ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं जिला अधिकारी के कर्तव्यों का वर्णन कीजिए। जिला अधिकारी जो डीएम होता है, जिसको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कहते हैं, जिला दंड अधिकारी कहते हैं, उसके जो कर्तव्य होते हैं, इसमें जो है कुछ कर्तव्यों के बारे में बताया गया है। जैसे नंबर एक, प्रशासन संबंधी अधिकार। जिले में शांति एवं व्यवस्था बनाए रखने का पूर्ण उत्तरदायित्व जिला अधिकारी पर होता है। इसका यह कार्य सबसे महत्वपूर्ण होता है, इसीलिए पुलिस विभाग उसके नियंत्रण में रहकर ही कार्य करता है। दोस्तों, कहीं-कहीं पर जिला अधिकारी के नियंत्रण में पुलिस विभाग रहता है और कहीं-कहीं पर नहीं रहता है। न्याय संबंधी अधिकार, जिला अधिकारी को राजस्व संबंधी तथा किराया नियंत्रण कानून के अंतर्गत शहरी संपत्ति के विवादों के निपटारे से संबद्ध न्यायिक कार्य भी कराना होता है। और आगे हम लोग देखते हैं और क्या उसके कर्तव्य हैं। देखिए, मालगुजारी जिसको राजस्व कहते हैं संबंधी अधिकार, जिला अधिकारी संपूर्ण जिले की मालगुजारी वसूल करता है तथा इससे संबंधित बड़े-बड़े झगड़ों का समाधान भी करता है, यह भी उसके कर्तव्य हैं। चौथा हो जाएगा निरीक्षण संबंधी अधिकार। संपूर्ण जिले की शांति एवं व्यवस्था का भार जिला अधिकारी पर होता है, इसीलिए इसे प्रत्येक विभाग के निरीक्षण करने का अधिकार दिया गया है। और उसके क्या कर्तव्य हैं? पांचवा, विकास संबंधी अधिकार। यद्यपि जिले में विकास संबंधी कार्यों की देखरेख के लिए एक मुख्य विकास अधिकारी की नियुक्ति की जाती है, तथापि जिले के विकास का उत्तरदायित्व जिला अधिकारी पर ही होता है। जिले के विकास के लिए विभिन्न विकास योजनाएं बनाना, उनका क्रियान्वयन कराना तथा उन पर नियंत्रण रखना भी जिला अधिकारी का ही कार्य है। इतना अगर आप लिख देते हैं तो आंसर सही है, कोई दिक्कत नहीं है, आपका नंबर नहीं कटेगा। आगे हम लोग देखते हैं अगला जो प्रश्न है, बौद्ध धर्म के प्रमुख सिद्धांत बताइए। बौद्ध धर्म के प्रमुख तीन सिद्धांत हैं, अनीश्वरवाद, अनात्मवाद और क्षणिकवाद। दोस्तों यहाँ पे देखिए, अनीश्वरवाद में कहा गया है बुद्ध ईश्वर की सत्ता नहीं मानते क्योंकि दुनिया प्रत्याशुतात्मक के नियम पर चलती है। दोस्तों इस तरह से गौतम बुद्ध का ये मानना है कि ब्रह्मांड को कोई चलाने वाला नहीं है। तो आगे देखिए जो दूसरा है अनात्मवाद। अनात्मवाद का यह मतलब नहीं कि सच में ही आत्मा नहीं है, जिसे लोग आत्मा समझते हैं वो चेतना का अविच्छिन्न प्रवाह है। यह प्रवाह कभी भी बिखर कर जड़ से बद्ध हो सकता है और कभी भी अंधकार में लीन हो सकता है। उसके बाद तीसरा जो सिद्धांत है क्षणिकवाद। इस ब्रह्मांड में सब कुछ क्षणिक है और नश्वर है, कुछ भी अस्थाई नहीं है, सब कुछ परिवर्तनशील है। यह शरीर और ब्रह्मांड उसी तरह है जैसे कि घोड़े, पहिए और पालकी के संगठित रूप को रथ कहते हैं और इन्हें अलग करने से रथ का अस्तित्व नहीं माना जा सकता। उक्त तीन सिद्धांत पर आधारित ही बौद्ध दर्शन की रचना हुई है। तो इतना अगर आंसर लिख देते हैं आप लोग तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका नंबर नहीं कटेगा। दोस्तों इसको याद रखिएगा। अगला जो प्रश्न है 36 नंबर का, देखिए बहुत अच्छा प्रश्न है, अक्षांश और देशांतर रेखाओं में अंतर स्पष्ट करें। तो दोस्तों पहली बात तो यह है कि अक्षांश रेखा जो है वह वास्तविक रेखा नहीं है, देशांतर रेखा जो है वो भी वास्तविक नहीं है, ये सब काल्पनिक रेखाएं हैं। वास्तव में पृथ्वी पर ऐसी कोई रेखा नहीं है। ऐसा नहीं कि आप पृथ्वी को अगर जेसीबी लगा करके खुदवाएंगे तो उसमें से कोई न कोई रेखा मिलेगी, ऐसा कुछ नहीं है। पृथ्वी पर अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा सिर्फ और सिर्फ ग्लोब पर दिखाई गई है, वास्तव में ऐसी कोई रेखा नहीं है। और जो अक्षांश रेखा है वो क्षैतिज खींची जाती है। सबसे बड़ी जो अक्षांश रेखा होती है उसका नाम है भूमध्य रेखा, विषुवत रेखा, या अंग्रेजी में उसी को इक्वेटर बोलते हैं, और जीरो डिग्री अक्षांश रेखा भी बोलते हैं दोस्तों। और जैसे जैसे हम लोग ध्रुव की तरफ बढ़ते हैं अक्षांश रेखाओं की लंबाई घटती जाती है। चाहे हम उत्तरी गोलार्ध में जाएंगे तब भी अक्षांश रेखाओं की घट लंबाई घटती है, चाहे हम लोग दक्षिणी गोलार्ध में जाएं तब भी अक्षांश रेखाओं की लंबाई घटती है। तो इसका मतलब यह है कि अक्षांश रेखाएं बराबर नहीं होती हैं। और देशांतर रेखा जो होती है वो ऊपर से नीचे नीचे की तरफ खींची जाती है। देशांतर रेखाएं बराबर होती है लेकिन उसके बीच का अंतर बराबर नहीं होता है, क्योंकि उसके बीच का जो है दूरी जो है बराबर नहीं होता है। जैसे ही हम लोग ध्रुव से भूमध्य रेखा की तरफ आते हैं उसके बीच की दूरी दोस्तों बढ़ती जाती है, इसको याद रखिएगा। तो सबसे बड़ा अंतर तो यही है। यहाँ पे देखिए जो ऊपर से नीचे की तरफ खींचा गया इसको हम लोग देशांतर रेखा बोलते हैं, और देशांतर रेखाएं बराबर होती हैं क्योंकि इस ध्रुव से लेकर के इस ध्रुव तक ही ये रेखा आ रही है।
लेकिन अक्षांश रेखाएं जो होती हैं वो बराबर नहीं होती हैं, क्योंकि सबसे बड़ी जो अक्षांश रेखा होती है वो इक्वेटर होती है, भूमध्य रेखा होती है, विषुवत रेखा होती है। जैसे जैसे हम लोग ऊपर जाते हैं अक्षांश रेखाओं की लंबाई घटती जाती है और इनके बीच का अंतर बराबर होता है। अक्षांश रेखाओं के बीच का अंतर बराबर होता है, जबकि देशांतर रेखाओं की लंबाई बराबर होती है लेकिन उसके बीच का अंतर बराबर नहीं होता है। तो सबसे बड़ा अंतर यही है, इसको याद रखिएगा। देखिए आपके पेपर में पूछा जा चुका है। अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न है जैव मंडल को समझाइए। जैव मंडल पृथ्वी के चारों तरफ व्याप्त है। 30 किलोमीटर मोटी वायु, जल, स्थल, मृदा तथा शैल युक्त एक जीवनदायी परत होती है, जिसके अंतर्गत पादपों एवं जंतुओं का जीवन संभव होता है। सामान्यतः जैव मंडल में पृथ्वी के हर उस अंग का समावेश है जहां जीवन पनपता है। इसका आंसर यही होगा। आगे हम लोग देखते हैं, भारत की प्राकृतिक वनस्पतियों का वर्णन कीजिए। तो भारत में पाई जाने वाली पांच प्रकार की प्राकृतिक वनस्पतियां हैं। पहला है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, पहले प्रकार की वनस्पति है। दूसरे प्रकार की वनस्पति है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। तीसरा है उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन। चौथा है पर्वतीय वन और अगला जो है उसको बोलते हैं मैंग्रोव वन। देश भर में वनस्पति के प्रकार में भिन्नता का मुख्य कारण विविध जलवायु परिस्थितियां हैं। अगर इतना आप लिख देते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आंसर सही है। ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं अगला जो प्रश्न है, नगर निगम की संरचना एवं कार्यों का वर्णन कीजिए। तो उत्तर प्रदेश में अगर कुल नगर निगम की बात की जाएगी तो नगर निगम की कुल संख्या सत्रह है। और दोस्तों जो अंतिम नगर निगम बना है, जो नगर, उसका नाम है शाहजहांपुर। शाहजहांपुर सत्रहवां नगर निगम बना है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में सत्रहवां नगर निगम बना है दोस्तों, और अप्रैल सन 2018 में, अप्रैल सन 2018 में। आगे हम लोग देखते हैं, इसका आंसर हो जाएगा नगर निगम के प्रमुख कार्य। नगर अध्यक्ष नगर निगम का प्रमुख होता है दोस्तों। जो नगर पालिका होता है वहां पे अध्यक्ष चुना जाता है। जो नगर पंचायत होता है वहां पे मेयर चुना जाता, सॉरी वहां पे चेयरमैन चुना जाता है। और जो नगर निगम होता है दोस्तों वहां पर मेयर चुना जाता है या उसी को महापौर कहते हैं। तो इसको याद रखिएगा, नगर अध्यक्ष नगर निगम का प्रमुख होता है। शहरी क्षेत्रों में जिसकी जनसंख्या 10 लाख या उससे ऊपर होती है उसे महानगर के विकास के लिए जो सरकार कार्य करती है उसे नगर निगम के नाम से जाना जाता है। नगर नि, नगर निगमों का कानूनी रूप से गठन तब होता है जब कोई कस्बा, टाउनशिप या गांव स्वशासन प्राप्त कर, करता है या कर लेता है, तब उसको नगर निगम कहा जाता है। इसको याद रखिएगा। अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न है, हिमालय को कितनी श्रेणियों में बांटा गया है? इन श्रेणियों का नाम लिखते हुए हिमालय से होने वाले लाभ बताइए। दोस्तों पहली बात तो यह है कि भारत को कुल छह भौतिक प्रदेशों में बांटा गया है, जिसमें से सबसे उत्तर का जो भौतिक प्रदेश है उसको हम लोग बोलते हैं उत्तर का पर्वतीय भाग या उत्तर का पर्वतीय मैदान या उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र। तो जो हिमालय है वो तीन पार्टों में बटा हुआ है। एक को हम लोग बोलते हैं, एक को हम लोग बोलते हैं हिमालय तीन पार्टों में बटा हुआ है। एक को हम लोग बोलते हैं दोस्तों बृहद हिमालय, बृहद हिमालय, इसी को बोलते हैं दोस्तों महान हिमालय, महान हिमालय बोलते हैं। और दोस्तों उसी को सह्याद्री भी बोलते हैं। और दूसरा जो है इसको हम लोग बोलते हैं, दूसरा जो है हम लोग इसको बोलते हैं लघु हिमालय, मध्य हिमालय, इसी को मध्य हिमालय बोलते हैं, इसी को निम्न हिमालय बोलते हैं। और तीसरा जो है दोस्तों उसको हम लोग बोलते हैं शिवालिक। तीसरा जो है उसको हम लोग शिवालिक बोलते हैं, इसको याद रखिएगा। इसी को बाह्य हिमालय भी बोलते हैं और इसी को उप हिमालय भी बोलते हैं, इसी को बाह्य हिमालय भी बोलते हैं, उसी को उप हिमालय भी बोलते हैं। यह हिमालय का सबसे नवीनतम भाग है, इसका निर्माण सबसे बाद में हुआ है, तो इसको याद रखिएगा। तो यह पर्वत, यह पर्वत तंत्र मुख्य रूप से तीन समांतर श्रेणियों में बटा हुआ है, महान हिमालय, मध्य हिमालय और शिवालिक से मिलकर बना है, जो पश्चिम से पूर्व की ओर चाप की आकृति में लगभग 2400 किलोमीटर की लंबाई में फैली है।
हिमालय एक महान जलवायु बाधा है। वे हमारे देश को मध्य एशिया की ठंडी और सूखी हवाओं से बचाते हैं। यह हिंद महासागर की बारिश से भारी मानसून की हवाओं को उत्तरी देशों तक पहुंचाने से रोकता है और उत्तरी भारत में भारी बारिश का कारण बनता है। दोस्तों ये सब लाभ है भारत के लिए। यदि कोई हिमालय यदि कोई हिमालय भारत के उत्तर में ना होता तो अपना जो भारत है वो थार रेगिस्तान की तरह ही बंजर होता। तो दोस्तों हिमालय से बहुत सारे लाभ भी हैं भारत को, इसको याद रखिएगा। तो हम लोगों ने लघु उत्तरी प्रश्नों को देख लिया दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।